इसके अलावा टाटा समू के लिए भी ये एक बेशक बहुत बड़ा जटका है लेकिन लंबे वक्ते तक वो टाटा समू के चेर्मेन रहे टाटा समू की गद्दी लंबे वक्ते तक उनकी ओर से समाली गई थी 1990 से साल 2012 तक उसके बाद सायरस मिस्त्री को उत्राधिकारी बनाया गया और उसके बाद उनको कारेकारी उत्राधिकारी अध्यक्ष भी यहां पर बीच में बनाया गया था 2016 से 2017 के बीच में जब सायरस मिस्त्री ने अध्यक्ष पद से स्तीफा दिया था तो बड़ी जिम्मेदारियां यहाँ पर उनको मिली और जैसा लगातार हमारे सयोगी भी हमें बता रहे थे कि हाल के दिनों में उनकी तब्यत कुछ नासास थी और इस कारणवर्ष वो तमाम ऐसे जो बड़ी मीटिंग्स होती थी टाटा गृप्स की उसमें शिरकत नहीं कर प सब्सक्राइब करते हैं कब उनका जन्म हुआ कैसे उन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाए पूरी की 1975 में होवर्ड से एडवांस मानेजमेंट प्रोग्राम उनने लिया और 1981 में टाटा इंडस्ट्रीज के अध्यक्ष वो यहाँ पर बन जाते हैं 28 दिसंबर 1937 को मुंबई म में उन्होंने जन्म लिया था मात्र दस साल के थे जब उनकी माता पिता लग हो गये थे लेकिन उनकी दादी ने उनकी देखरें की उन्होंने उनको पाला पोसा और मुंबई में ही ऐसे में उनकी रहकर पढ़ाई पूरी हुई अपने भाईयों के साथ फिर वो यूएस चल नहीं उपलब्धियों की ओर लगाता टाटा गुरूप आगे चलता रहा और ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में ही अंतिम सांस ली है रतन टाटा ने और ऐसे में हमारी सायोगी रचना इस वक्त वहां से हमारे साथ जोड़ रही है रचना फिलहाल क्या तस्वीर वहां पर जो शुब चिन तक हैं क्या वो आने शुरू हो चुके हैं? जो कि आदे घंटे में यहां पर एक्सपेक्टेड हैं अब यह हमें मंडे को पता चला था कि इनकी तबियत थोड़ी खराब चल रही थी इसलिए उन्होंने ट्विटर पे स्टेट्मेंट भी इशू करा था यह कहकर कि थांक यू फो थिंकिंग उसमी और उन्होंने अड्र पहर की तस्वीरें लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं जब तमाम लोग बहां पर एकटे होने शुरू हो चुके हैं और रतन टाटा भले ही बहुत बड़े उद्योग पती और बिजनसमैन वो रहे हो उद्योग जगत में उनका एक अलग नाम हो और बहुत तेजीब के से भी उनको साल 2000 में सम्मानित किया गया था और अमिताब सिना इस वक्त हमारे वरिष्ट्य सायोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं अमिताब जी उद्योग जगत के लिए बहुत बड़ा शून्य है रतन टाटा जी का जाना और बीज़ एकज़ा ने ऑटना जो मच बहुत पर लिए मातर शी आसी साल की उम्र में शी आसी साल की उम्र के थे रतन टाटा और ऐसे में उनकी जो सांस ले ने में तकलीफ थी वो लगातार बढ़ रही थी फिर उनको अस्पाल में भ़ती करवा गया प्रीच कैंडी एसप बिताल में भरती करवाने के बाद 2-3 दिन तक लगातार उनका हिलाज भी वहाँ पर चला लेकिन आज 86 साल की उम्र में उन्हें अंतिम सांस ली दुनिया को अलविदा यहाँ पर कह दिया जो अप्लब्धियां और पुरसकार उनको यहाँ पर दिये गए थे उनका जिक्र करना भी बेहत जरूरी है पद्मिंभूशन जो कि भारत सरकार का तीसरा सरवोट चिनागरिक सम्मान है साल 2000 में उनको दिया गया इसके लावा ओरियंटल रिपब्लिक और उरुब्वे का पदक भी उनकी नाम था अंतराश्ट्री विशिष्ट उपलब्धी पुरसकार अधाप जी बहुत बड़ा शूली है पूरे उद्योग जगद के लिए खासतोर पर्क टाटा गॊरुप के लिए भी बहुर बढ़ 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 बड़ी सब्खित हैं कम सेखंड पूरे देश के लिए भारत के उद्यog जगत के लिए बड़ा जटका है रतन टाठा का चला जाना यहां ऐसाल की मोंबाई है और तन्टाटा है ऐसी जो भारत के उद्रोग जगत को एक नई पहचांर देने में और भारत के कि आथमनीकी कान की एक बहुत बड़ी मिसाल 있지 तो तटा भारत में सरकारी उद्रोग रेलुए के बाद और उन बड़ी कंपणिNow के बाद बड़े सरकारी उक्रमों के बाद उन वैसी कंपनी हैं जो सबसे ज़्यादा इंप्लॉई भारत के लोगों को करती है और हर जगह कर टाटा के अगर आप उद्योग धंदे देखें जिनको जहां पर पीडियों से लोग टाटा में काम करना है तो एक कमिट्मेंट एक मृस्तित की प्रॉमें जोड़ने का टरीका और भारत के समुदाए भारत की जनतागे सात्तों को उनको एक सेक्यूरिटी डेना जोब सेक्योरिटी देना यह बहुत बड़ी उपलब्दी सी टाटा की जिसको रतन टाटा ने आगे बढ़ाया और एक विजनरी लीडर थे वो उनको जो जिनकी जुन्होंने न सिर्फ अगर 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 नैनो को लेकर अगर नैनो जो जो आम आदमी की कार है जो सबसे महत्व जिसका पूरी दूनिया में जिसकी चर्चा हुई नैानो कार लेकर आय थे वले ही उस की चुरू में विवाद हुआ लेकिन उनको आनन से मुक्राण मंतरी मुक्चमंत भुजात में जगर दी और नैनो का उत्पादर हुआ और लाखे 5 अग रुपे में लक्टथिया कआर इ तो सिर्फ आटोमोबाइल में नहीं है अगर टाटा के ट्रक्स देखें टाटा टाटा के स्टील फैक्टरी देखें दुनिया बर में होटल तो ताज ग्रूप ऑफ होटल से यह तमाम चीज़ इसके एक्सपैंशन में दुनिया भर के बड़े-बड़े कंपनियों का दिग्रह अगर टेले कॉम रिवल्यूशन की बात करें तो उसमें टाटा का बड़ा रोल रहा है तो रतन टाटा के जो 86 साल थे अधिक वेमिसाल रहे हैं और टाटा का जो भारत के उद्योग जगत में जो इनके नेश्यत्यों में भारत के आग को आगे बढ़ाने में बागे दार्त क अधिक वेमिसाल है और इसकी तुलना ने किया तकती यह पूर्णिया चती है और मुझे लगता है कि पूरा भाहत पूरा उद्योग जगत कम से कम इनकी इनकी नहीं रहने का नुकसान काफी अर्चर जिलेगा और इनको मिस करेगा जी बेशर के हां पर जरूर यह मलाल भी र तस्वीर लगातार हम दिखा रहे हैं से पहले हमने एक तस्वीर दिखाई थी जब लॉंच हुई थी टाटा ने नो उस वक्त गुजरात के मुख्यमंत्री भी थे खुद प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी तब गुजरात की कमान उनके हाथ में थी तो वो लॉंच होती हु पर हमारे साथ क्योंकि जुड़े हुए आमिताब जी देखिए उनका जो कारेकाल है वो आपने बेशक यहां पर देखा भी होगा बहुत अच्छे से आपने यहां जिक्र भी किया विश्वरस्नियता की जो एक छवी थी उनके नाम से जुड़ी हुई थी टाटा ग्रुप स तो एक उस विरासत को आगे बढ़ाना कोई छोटी बात नहीं थी भारत में अगर एलाइन्स की शुरुआत हुई है तो टाटा के द्वारा ही हुई है अगर भारत में एर इंडिया को किसी ने करीद कर उसके रिवाइवल की बात की है जो इक्तम डूबी हुई सरकारी कम्ती द्वाइब अज भी जो भारत का उद्योग है उसमें सबसे बड़ा योगतान वी राटन टाटा कें जिनके विजन ने उनके विजनरी बाग दर्शन है इसने इस ने इस वागे बढ़ाया है तो यह इस फिर बारत में भारत में अगर उन्हें पत्म भूशन से संभानित किय तो नहीं दोजार थीज में और अश्चेलिया से और दोजार चौदर में और बिटिश अंपायर से उनको समानित किया गया है और इसलिए यह कहा जा सकता है कि एक हारवार्ड बिजनेस स्कूल से पढ़ा हुआ अभी कॉर्णल उनिवसिटी से भी पढ़ा हुआ एक इंसान जो को अतुली हैं और इसलिए उनको हमेशा हमेशा यहां पर अब जहन में हर कोई जरूर याद करेगा उनके कामों के लिए उनके विचारों के लिए उन्होंने जो पूरी विश्वे को प्रेंडना दी उसके लिए इसके साथ-साथ हम लगातार वो तस्वीरें भी आप तक पह बाहर की जहां पर अब हल्चल थोड़ी तेज होती हुई यहां पर जरूर दिख रही है और ऐसे में तमाम जो शुब चिन तक है उनकी आब अस्पिताल की बाहरे खटे होने भी शुरू हो चुके हैं क्योंकि यह बहुत बड़ी ख़बर सबके लिए एक छटका इस ख़बर रहे थे अपने काम में वो अक्टिव थे जितनी भी मीटिंग्स होती थी टाटा समू की उसमें वो शिरकत करते थे फैसले अब भी वो लेते थे लिकिन जब इधर कुछ दिनों से उनकी तब्यत नासाज हुई तो उनको अस्पिताल में भरती करवा गया और आज यह ख़ब दिन पहले तक भी वो लगातार काम कर रहे थे मीटिंग्स में हिस्सा ले रहे थे फैसले उनकी ओर से लिये जा रहे थे और जब उनको थोड़ी सी उनकी तब्यत यहां पर खराब हुई तब उनको अस्पिताल में भरती करा जाता है यानि कि 86 साल की उम्र में भी वो आक्ट सबसे बड़े कारोबारी ट्रस्ट के चेर्में थे और बीच करणी स्वताल में उनकी मौत हुई है बड़ती उमर थी 86 साल थी परेशानिया बहुत थी लेकिन काफी समय से अगर पन्न विभूशन से उनको एक बड़े उत्योग पती को समाइन दीत किया रहा है तो पुरे द रोपकार की बड़े बड़ी मिसाल थे उन्होंने बिजनेस जो जो बिजनेस है जो इंडस्ट्री है और इनसे अलग भी अपी दुनिया पर एक कमिट साब छोड़ी है फिलांत्रोपिस बहुत बड़े फिलांत्रोपिस थे लोगों की मदद करने में हमेशा आगे रहते थे तो यह बहुत बड़ी बात है तो एक बात और साफ है कि रतन ताटा के नहें तो महीं टाटा ग्रोप में टाटा समू ने बड़ी बुलंगियों को चुआ था 291 में टाटा समू की चेर्मेन बने थे उन्होंने कभी पीछे मुड़ कर नहीं देखा ना टाटा समू ने पीछे मुड़ कर देखा वो लगातार इस पर बने रहे और टाटा टाटा कंसिल्टर्सी सवीस जैसी कंपनियों की स्थापना भी की टाटा को काफी आगे बढ़ाया और टाटा टस के चेर्मेन भी रहे वो तो ये ये और अब जो पद्म वीभूशन और पद्म भूशन से अगर बारत सरकार ने उने संबानित किया तो सर्वोस नागरी पुर ग्रुप्स भी जरूर याद रखेगा और ये देश भी जरूर याद रखेगा ब्रीच कैंडी एस्पिताल जहां पर रतन टाटा की ओर से अंतिम सास ली गई है वहाँ पर हमारी सयोगी रचना इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रचना क्या तस्वीर वहाँ से फिलाल जी अब अब से कुछी देर पहले हमें पता चला कि उनका दुखत निदन हो चुका है हमें ये भी मालूम पढ़ा कि मंडे से ही उन्हें यहाँ पर भर्ती किया गया था इनफाक्ट मंडे को जब ऐसी अफवा चली थी तब उन्होंने खुट ट्विटर पे एक स्टेट्में हो चुके हैं और अभी थोड़ी दिर पहले हमें पता चला कि अब वो इस दुनिया से जा चुके हैं जैसे कि आपने कहा वो एक जाने माने ऑंट्रेप्रेनॉर तो थे ही उसके साथ साथ एक बहुत बड़े दिलवाले फिलांट्रपिक था तो ये काफी काफी डीप लॉस है पूरे इंडिया इंक का पूरे इंडियन ससाइटी का हमें यहां पर मालूम पढ़ रहा है ब्रिज कैनरी हॉस्पिल के बाहर कि अब शुप चिंतकों की गाडिया आना शुरू हो चुकी है थोड़ी ही देर में उत्मुक्या मंत्री जो है महाराश च्रके देवेंद्र फणन मैं ब्रिज कैन्डी अस्पिताल जा रही हूँ और 10 मिनेट का रास्ता हो रहा है मैं वहाँ पहुँच जाऊंगी बहुत दुखत ख़बर है वाकई शिवानी यह आपके लिए मेरे लिए पूरे देश के लिए और मैं आपको एक चीज बताऊं मैं उसी फ्लाइट से आई आ ऐसे लोग शायद जन्मों में जन्म लेते हैं जो किसी भी पीडी को इंस्पायर करते हैं जो एक एंसान होने के नाते कितना इंस्पायर करते हैं क्या आप और मैं इस बात की चंता करेंगे कि कोई अगर स्कूटर पर जा रहा है तो हम उसके लिए भी इन्वेंशन करें लेक तो इस तरीके के लोग युग पुरुष कहलाते हैं ऐसे लोग युगों में जन लेते हैं और उनका जाना एक ऐसी शती है जो कोई नहीं भर सकता शिवानी मैं अभी यहां से गुजर रही थी सीलिंग के पास यह ताज होटेल है यहां पर तो देखकर फिर से जहन में आया कि यह भी रतन टाटा की और समय से अरे किया जाता है रतन टाटा वह व्यक्ति जो निचले सतर से लेकर उन्चे सतर तक के आदमी के सब खयाल रखे थी आगर अगर आत्मी है तो उसके ले हम कैसे काम करएंगे और जो ऊंचे सतर का पहानी को संगर्श के गवा करती हैं कि यहां पर कॉटन की जो है सबसे पहले मील ओपन की गई और उसके बाद ऐसे शिवानी आप भी इस बात को मानेंगी ऐसे लोग कम होते हैं जो अपने माबाप के जो जो बिजनिस है उसको आगे लेकर जाए लेकिन रतन टाटा वो व्यक् कमपनियां दे दे लेकिन रतन टाटा एक मात्रे से व्यक्ति थे जो बोर्ड की मीटिंग से दूर हो गए किसी और कुणों ने बोर्ड का मेंबर बनाया और चेर्में बनाया क्यूं क्योंकि वो इस प्रथा को खत्म करना चाहते थे कि कि किसी एक परिवार का आदमी ही पूर नहीं पाएगा श्रिवानी बेशक बहुत बड़ी अपोनिय शट्ती यहां पर टाटा गुर्प्स के लिए पुरदेश के लिए हम तमाम देशवासियों के लिए लगातार हम तमाम अपडेट साब तक पहुंचाते जा रहे हैं क्या वो वहां पर पहुंचे या इसके लाव पाभी कौन वहां पर पहुंच चुका है जो आजू-बाजू के लोग हैं सब निकल कर आए हैं इसलिए पुलिस काफी जबर्दस बंदोबस्त करे जा रहे हैं इन फाक्ट हमें भी थोड़ा-थोड़ा मूफ किया जा रहा है अभी होस्पिटल की गेट से दूर जैसे कि ट्राफिक का फ्लो बना रहे लेकिन अभी त इस वक्त आप देख रहे है टाटा मोटर्स के जहां पर किस तरीके से टाटा नैनो को यहां लॉंच करते हुए प्रदान मंत्री नरेंडर मोदी और अरितिन टाटा की यह तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं क्यूंकि जिनके बारे में कोई नहीं सोचता था उनके बारे में रतन टाटा की ओर से यहां पर सोचा गया उनने सोचा कैसे गाड़ी को आम इंसान तक भी आम आदली तक भी उपलब्द किया जाए चार पहिया वाहन उन तक भी पहुँचे और उस वक्त मात्र एक लाक रुपे के आसपास इस टाटा नैनो कार की कीमत थी और कई सारे ऐसे लोग भी होंगे जिन्होंने इसको खरीदा भी होगा वो अनुभभ भी उनके पास होगा इस बीच आपको बता दें भारती उद्योग पती मुकेश अमबानी की ओर से भी यहाँ पर ट्वीट किया गया है और उन्होंने भारत का आपने सबसे दयालू बेटा चला गया यह उनने लिखा तो बड़ी खबर मुकेश अमबानी ने रतन टाटा के निधन पर शोक जिताया है यह भारत और भारती उद्योग जगत के लिए बहुत दुखत दिन है यह उनकी ओर से लेखा गया और रतन टाटा का निधन सिर्फ टाटा समू के लिए ही नहीं बलकि हर भारती के लिए एक बड़ी क्षती है रतिगत स्तर पर रतन टाटा के निधन ने मुझे बहुत दुख पहुँचाया है क्योंकि मैंने एक प्रियम मित्र को खो दिया है उनके साथ मेरी प्रतेक बाचीत ने मुझे प्रेरित और उर्जावान बनाया और उनके चरित्र की महानता और उनके द्वारा अपनाये गए उतक्रिष्ट मानविये मुल्यों के प्रती मेरा सम्मान बढ़ाया रतन टाटा एक दूर दर्शियो द्योगपती और परोगकारी व्यक्ती थे जिन्होंने हमेशा समाज की भलाई के लिए प्रयास किया श्री रतन टाटा के निधन के साथ भारत ने अपने सबसे शांदार और दयालू पुत्रू में से एक को को दिया है श्री टाटा ने भारत को दुनिया भर में पहुंचाया और दुनिया की सर्वश्रेष्ट चीजों को भारत में लाया उनने टाटा घराने को संस्था गतरूप दिया और इसे एक अंतराश्टी उध्यम बनाया जिसने 1991 में चेर्मैन का पत संभालने के बाद से टाटा समू को 70 गुना से अधिक बढ़ाया रिलाइंस नीता और अमबानी परिवार की ओर से मैं टाटा परिवार और पूरे टाटा समू के शोक संतप्त सदर्सियों के प्रती अपनी हार्दिक संवेदना व्यक्त करता हूँ रतन आप हमेशा मेरे दिल में रहेंगे ओम शांती मुकेश अमबानी की ओर से ये ट्वीट यहां पर सामने आया है जहां पर उनकी ओर से भी शोक व्यक्त किया गया है इससे पहले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का भी ट्वीट सामने आया था उन्होंने भी अस्ताधारन व्यक्ती बताया रतंटाटा को और ऐसे में उनकी ओर से भी शोक व्यक्त किया गया तुरतन टाटा भारती उद्योगपती जाने माने उद्योगपती अपने विचारों के लिए अकसर उनको जाना जाता था और टाटा समू को जिस तरीके से वो लगा अतार आगे ले गए उसके लिए उनके कारेकाल के लिए उनको जाना जाता था लेकिन आपको बता दें कि लं जो बड़े पशूर लोग है – उनकी ओर यहां पर उनके लिए शोख व्यक्ति किया जा रहा है और ऐसे में खुद अमबानी परिवार के ओर से भी यहां पर शोख व्यक्ति किया गया играल है पर सामने रखा है, उन्हें अपना शोक व्यक्ति किया है।ो हमारे तमाम सहयोगी लगातार हमारे साथ जुड रहे हैं। और इस वक्त हमारे सही होगी सपना हमारे साथ जुड़ रही हैं। सपना उद्योग जगत के लिए बहुत बड़ी क्षती यहां पर है। खास तोर पर अगर टाटा गृप्स की बात करें, टाटा कंपनीज की बात करें, तो बहुत बड़ी क्षती उनके लिए एक बहुत बड़ा शून है। इसी फ्लाइट से अप लेंगे, आप बाकी चीजों में जाएंगे तो टाटा से। मतलब आप समझेए कि एक छोटा इंटर्परिनियोर से लेके बड़े इंटर्परिनियोर तक का उनका सोचना था जो मैंने पहले भी कहा। और वो यह सोचते थे कि हमें हर क्लास को आपको सुविधाएं देनी है। और यह आज से नहीं है श्रिवानी। उनकी एक किताब है दा स्टोरी ओफ टाटा। जिसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि एसी के साथ उन्होंने बौर्ड मीटिंग में इस बात को कहा था, कि आने वाले समय में बौर्ड मीटिंग को छोड़ दूँगा। क्यों कुए उस परमपरा को चलने नहीं देने जासे आगता हूँ और इसी के साथ में उस किताब में इस बाद का चाज करें कि हम बड़ करेंगे हम लगिर्ट निकालेंगे लेकिन टाता के साथ और यहीं तरहते थे उनका यहीं सोचना सब्सक्राइब करते हैं, जो आज भी चलने की स्थिती में ना रहे, लेकिन अगर किसी ने उनको इन्वाइट किया है, अपने किसी भी प्रोग्राम में, तो वो जाते थे, क्यों कि उनको बच्चों से लगाता, वो यह चाहते थे कि आने वाली पीडी को कुछ चीजे दी जाएं, बताया जाएं, समझाया जाएं, आजादी के वक्त में उनका बड़ा योगदान रहा, जिस वक्त अंग्रेज भारत छोड़ कर गए, उस वक्त कॉटन जो है, एक ऐसा उद्योग था, जो आगे बढ़ने वाला उद्योग था, जिसके बारे में सबसाद अंग्रेजों को इमालमता, उनने इंडिगो सिस्टम को शुरू किया, कि कैसे चीजों को आगे मैनेज किया जाए, लेकिन रतन टाटा और टाटा कंपनी को इमालूम था, तो टाटा कंपन अगे बढ़ाया और रतन टाटा को इसमें सबसे बड़ा योगदान रहा है, मैं मुंबई का जिक्र कर रही हूं और थोड़ी दर में मुझे लगता है, कितना राइम लगे का दाद और, पांच मिनेट और, पांच मिनेट में मैं अस्पताल पहुंच जाऊंगे, आपको अस जिसने यहाँ पर मील्स बाकी लगाए हैं, जिसने यहाँ पर कई बड़े फ्रेंचाइजी, जो ताज जिसने एक नासूर धेला था उस आतंकवाद का, उस टाटा कम्पनी नहीं उस टाज की चभी को फिर से बगाए हैं, तमाम जानकरी हम आपसे बेशक यहाँ पर लेंगे हैं, और ऐसे में तमाम जो बड़े विशिष्ट लोग हैं उनकी ओर से भी यहाँ पर उनके शोक व्यक्त किया जा रहा है, उनकी ओर से भी, हमने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का उट्वीट भी आप तक यहाँ पर पहुंचाया और अब रतन टाटा के परिवार की ओर स 86 साल की उम्र में अंतिम सांस यहाँ पर ली गई रतन टाटा की ओर से, 1937 में उनका जन्म हुआ, मुंबई में ही जन्म हुआ, उसके बाद वहीं मुंबई में ही उनकी पढ़ाई लिखाई यहाँ पर हुई, और पढ़ाई लिखाई के बाद फिर वो यूएस चले जाते हैं यूएस में फिर आगे की पढ़ाई करते हैं और उसके बाद वापस जब भारत लोटते हैं तो टाटा कंपनीज की टाटा ग्रुप की कमान उनको यहाँ पर सौंपी जाती है, इसके लावा भारती उद्योग पती मुकेश अमबानी की ओर से भी बयान जारी किया गया है, उ क्योंकि मैंने एक प्रीयमित्र को खो दिया है, उनके साथ मेरी प्रतियक बातचीत ने मुझे प्रेरित और उर्जावान बनाया और उनके चरित्र की महानता और उनके द्वारा अपनाये गए उतकृष्ट मानविये मुल्यों के प्रती मेरा सम्मान बढ़ाया, रतन टाटा एक दूरदर्शी उद्योपती और परोगकारी व्यक्ति थे, जिन्नोंने हमेशा समाज की भलाई के लिए प्रयास किया, श्री रतन टाटा के निधन के साथ भारत ने अपने सबसे शांदार और दयालू पुत्रू में से एक को खो दिया है, श्री टाटा ने भारत को दुन होना से अधिक बढ़ाया, रिलायन्स, नीता और अमबानी परिवार की ओर से मैं टाटा परिवार और पूरे टाटा समो के शोक संतप्त सदस्यों के प्रती अपनी हार्दिक संवेदना व्यक्त करता हूं, रतन आप हमेशा मेरे दिल में रहेंगे ओम शांथी, उकेश अमब थी और दो से तीन दिन पहले ही उनको अस्पिताल में भरती करा गया था, तब जब उनको सांस लेने में कुछ तकलीफें यहां पर मैसूस हो रही थी, इस बीच पूरा देश जब उनको याद कर रहा है, तो ये तस्वीरें याद करना भी बेहत जरूरी हो जाता है, जिस त बारे में भी वो हमेशा सोचते थे, बेशक हर उद्योगपती अपनी कमपनी के बारे में तो सोचता ही सोचता है, लेकिन क्योंकि द्यालू सुभाव के थे रतन टाटा, ऐसे में अपने द्यालू सुभाव की वज़ज़ से अपने परुपकारी सुभाव की वज़़ज़ स वो कभी भी आम आदमी के बारे में सोचना नहीं छोड़ते थे और इसे वज़허 से Gusty उनकी तमाम विजिन में कई बार आम आदमी को भी आसानी से देखा जा सकता था कि किस तरिके से उसकी सफलता के बारे कि वो उसको खरीद पाए तो उस तक भी वो गाड़ी पहुँचे और चार पहिया वाहन में अपने परिवार के साथ वो भी सफर कर पाए इस विजन के साथ वो टाटा नानो को लेकर आये थे। आपको यह भी बता दें, प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी का ट्वीट भी हमने कुछ देर पहले यहाँ पर आपको दिखाया था, कॉंग्रस अध्यक्ष मलिकार जुन खरगेकर बी ट्वीट यहाँ पर सामने आया है, जहाँ पर उनने शोक्त व्यक्त किया है, क्योंकि एक ब